ओके, अगर सीएस में RANK PUSH करने के लिए आपके पास एक परमानेंट स्क्वाड नहीं है ना तो ये वीडियो आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में आपको रैंडम प्लेयर के साथ RANK PUSH करने के लिए 10 ऐसे tips and tricks बताने वाला हूँ जो कि आपको बहुत ज्यादा हेल्प करेंगे। अगर आप इन सारे tips and tricks को फॉलो करोगे ना तो आप काफी आसानी से कम से कम तो हंड्रेड स्टार कर ही लोगे। तो ये वीडियो आपके काफी ज्यादा काम की होने वाली है और इस वीडियो में मैंने आपको सभी tips and tricks पूरी अच्छी तरह से समझाने का ट्राई किया है। तो ये वीडियो ना थोड़ा लंबा हो सकता है, लेकिन अगर आप इस वीडियो को पूरे लास्ट तक देखोगे ना तो आपको सच में बहुत ज्यादा हेल्प करेगी। तो यार बस बने रहना मेरे साथ इस वीडियो के अंत तक। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। ओके, सबसे पहले टिप में देखो यार, जब भी आप रैंडम लोगों के साथ खेलते हो ना तो आपको सबसे पहले ये चीज़ नोटिस करना है कि आपके रैंडम टीममेट्स किस तरह से खेल रहे हैं। आपको उनके प्लेइंग स्टाइल को ऑब्जर्व करना है। अगर आपके सभी रैंडम टीममेट्स रश करके खेल रहे हैं ना तो आपको वहाँ पे लॉन्ग रेंज गन लेके उनको कवर देने का ट्राई करना है। एंड वहीं अगर आपके कोई रैंडम टीममेट ने एक लॉन्ग रेंज का गन परचेज किया है ना तो आपको वहाँ पे शॉर्ट रेंज में फाइट लेने का ट्राई करना है। एंड शॉर्ट रेंज में फाइट लेते टाइम आपको एक चीज़ का बहुत ज्यादा ध्यान रखना है, आपको कभी भी सबसे आगे नहीं रहना है। आपको हमेशा अपने रैंडम टीममेट्स के थोड़ा पीछे रहना है। अगर आप उनके पीछे रहोगे ना तो आप जल्दी नहीं मरोगे एंड उसी के साथ ना आपको काफी आसानी से किल्स भी मिल जाएगी। तो इस चीज का आपको बहुत ज्यादा ध्यान रखना है। आपको रशिंग करते टाइम सबसे आगे नहीं रहना है, आपको अपने रैंडम टीममेट्स के थोड़ा पीछे रहना है ताकि आप हर एक राउंड के लास्ट तक सर्वाइव कर पाओ। अब इसके बाद हमारे जो सेकंड टिप है ना वो आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। देखो जब भी आप रैंडम प्लेयर के साथ खेलते हो ना तो अगर आप एनिमीज को सरप्राइज करके मारोगे ना तो आप काफी आसानी से उस मैच को जीत सकते हो। अब देखो आपको सीएस मोड के हर एक राउंड में एक ना एक प्लेस आपको जरूर ऐसा मिल जाएगा जहां पर आप काफी आसानी से होल्ड करके एनिमीज को सरप्राइज करके मार सकते हो। जैसे कि इधर न्यूयॉर्क डैम पे अगर कोई एनिमी बाहर के साइड दरवाजे पे खड़ा है ना तो जो आप जंप करके इधर आ जाओगे ना तो आप काफी आसानी से उस बंदे को फिनिश कर सकते हो। एंड साथ ही अगर आप क्लॉक टावर के इस साइड की सीढ़ी पे होल्ड करते हो ना यहाँ पे तो आपको एनिमीज नहीं स्पॉट कर पाएंगे एंड इसका एडवांटेज लेके आप काफी आसानी से उनको फिनिश कर सकते हो। एंड मार्स इलेक्ट्रिक के राउंड में अगर आप इधर से राइट साइड से पूरा घूम के जाओगे ना तो इधर आपको कंटेनर के पास एनिमीज मिल जाएंगे गैराज के आगे, तो उन्हें भी आप काफी आसानी से इधर से फिनिश कर सकते हो। तो आपको हर एक राउंड में कोई ऐसी जगह या फिर स्ट्रेटेजी बनाना है जिससे कि आप काफी आसानी से एनिमीज को सरप्राइज करके मार सको। ये वाली ट्रिक आपको सच में बहुत ज्यादा हेल्प करेगी। अब इसको थर्ड टीम में देखो आपका जो भी रैंडम टीममेट सबसे बढ़िया खेल रहा है ना आपको हमेशा उसी के साथ रहना है। जब आप उस बंदे के साथ हमेशा रहोगे ना तो अगर आपके बाकी दो टीममेट्स मर भी जाते ना तो फिर भी आप दोनों मिलकर काफी आसानी से उस राउंड को जीत सकते हो। एंड रशिंग करते टाइम अगर आपका वो टीममेट किसी एनिमी को नॉक या फिर डैमेज देने के बाद खुद भी नॉक हो जाता है ना तो आप काफी आसानी से डैमेज वाले एनिमीज को फिनिश करके आप वापस उस बंदे को रिवाइव दे सकते हो। इसके बाद फोर्थ टिप में मैं आपको ये बताता हूँ कि आपको लोडआउट में क्या चीजें रखनी है एंड साथ ही आपको फर्स्ट राउंड कैसे जीतना है जब भी आप रैंडम players के साथ RANK PUSH करते हो। तो सबसे पहले लोडआउट की बात करें तो आपको यहाँ पे हमेशा सप्लाई क्रेट का यूज करना है। सप्लाई क्रेट में देखो आपको सबसे पहले राउंड में कटाना मिल जाता है एंड इसके बाद आपको आगे के राउंड्स में ग्लोवाल, इनहेलर, मेडिकेट एंड यहाँ तक कि बॉनफायर भी मिल जाता है जो कि आपको हर एक राउंड में बहुत ज्यादा हेल्प देता है। अब कैरेक्टर कॉम्बिनेशन की बात करें तो मैं आपको एक्टिव कैरेक्टर में हमेशा वुकोंग को ही रिकमेंड करूंगा। वुकोंग ही एक ऐसा कैरेक्टर है जिससे कि आप काफी आसानी से one v two, one v three या फिर वन वी फोर सिचुएशन को भी बहुत इजीली हैंडल कर सकते हो। एंड आपको तो पता ही है कि रैंडम्स के साथ खेलते टाइम बहुत बार आपके साथ वन वी थ्री या फिर वन वी फोर का सिचुएशन आता है। अब बात करें पैसिव कैरेक्टर्स की तो इसमें आपको जे बिब्स, हयाटो एंड लूना कैरेक्टर का यूज करना है। जे बिब्स से आपको ट्वेल्व परसेंट कम डैमेज पड़ेगा एंड वहीं हयाटो से आप एनिमीज को ज्यादा डैमेज दे पाओगे जो आप डैमेज हो जाते हो। एंड लूना कैरेक्टर की वजह से आपके गन का रेट ऑफ फायर बढ़ जाता है जिसकी वजह से आप काफी आसानी से एनिमीज को फिनिश कर सकते हो, चाहे वो हेडशॉट से हो गया या फिर बॉडी शॉट से। अब बात करें फर्स्ट राउंड की तो आपको या तो एम फाइव लेना है या फिर आपको ग्रेनेड लेनी है। शॉर्ट रेंज के लिए देखो यार, आपके पास ऑलरेडी कटाना होगी तो वहाँ पर अगर आप एम लेते हो ना तो अगर आपको वन टैप मारना नहीं भी आता है ना तो आप काफ़ी आसानी से एनिमीज को पचास पचास का बॉडी मार के फिनिश कर सकते हो। एंड अगर कभी कभी गलती से हेड लग जाएगा एम से तो आपके लिए और भी ज़्यादा बढ़िया चीज़। अब अगर आप एम की जगह पे ग्रेनेड लेते हो ना तो आपको हमेशा फ़र्स्ट राउंड में एयर ड्रॉप को ही टारगेट करना है। आपको एयर ड्रॉप के पीछे जो भी कवर मिलेगा ना, उसी कवर के पीछे आपको होल्ड करके बैठे रहना है। एंड फिर जैसे कोई एनिमी आएगा ना एयर ड्रॉप लूटने तो आप काफ़ी आसानी से उसे ग्रेनेड से फिनिश कर सकते हो। अब फिफ्थ टिप में देखो यार, आपको फ़र्स्ट राउंड जीतने के बाद आगे के कम से कम एक या दो राउंड में आपको गन्स राउंड्स के बेसिस पे सेलेक्ट करना है। देखो सीएस मोड में कुछ राउंड्स ऐसे होते हैं जहाँ पर ज़्यादातर शॉर्ट रेंज या फिर मिड रेंज में फाइट होती है एंड वहीं कुछ राउंड्स ऐसे होते हैं जहाँ पर ज़्यादातर लॉन्ग रेंज में फाइट होती है। जैसे कि मिल एंड क्लॉक टावर वाले राउंड में ज़्यादातर शॉर्ट रेंज में ही फाइट होती है तो यहाँ पर आपको एसएमजी गन्स या फिर शॉर्ट गन ले लेनी है एंड वहीं पोचिनोक एंड मार्स इलेक्ट्रिक जैसे जगहों पर ज़्यादातर लॉन्ग रेंज में ही फाइट होती है। तो ऐसे राउंड्स में आपको ज़्यादातर लॉन्ग रेंज की गन्स लेनी है। अब नेक्स्ट में देखो आपको हर एक राउंड में अपोनेंट के फ्लैंकर से बच के रहना है। आजकल हर एक मैच में फ्लैंकिंग स्ट्रेटेजी को यूज़ किया जाता है। अपोनेंट का एक बंदा घूम के दूसरे साइड से रश करता है आपको छुप के मारने के लिए। तो अगर आपका कोई रैंडम टीममेट के पास क्लू कैरेक्टर होता है ना तो उसे आपको राउंड के स्टार्टिंग में ही यूज़ करने के लिए बोल देना है, जिससे कि आपको पता चल जाएगा यार कि कोई बंदा फ्लैंक कर रहा है या फिर नहीं। एंड अगर कोई बंदा फ्लैंक कर रहा होगा ना तो आपको सबसे पहले उसी बंदे को जाके पेलना है। अगर आप उस बंदे को सबसे पहले फिनिश नहीं करोगे ना तो आपको बहुत ज़्यादा परेशान करेगा बाद में। तो इसलिए आपको सबसे पहले उनके फ्लैंकर को ही फिनिश कर देना है, जिसके बाद आप काफ़ी आसानी से उस राउंड को निकाल पाओगे। अब सेवंथ डे में मैं आपको बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी बात बताने वाला हूँ। देखो रैंडम प्लेयर के साथ जब भी मैं खेलता हूँ ना तो अगर कोई बंदा ठीक से नहीं खेल पाता है ना तो उसे काफ़ी सारे लोग गाली देते हैं, उसे नूब बोलते हैं एंड और भी उसको गंदी गंदी गाली देते हैं। तो ये चीज़ आपको बिल्कुल भी नहीं करनी है। अगर आपका कोई रैंडम टीममेट ठीक से नहीं खेल पा रहा ना एक दो राउंड तो उसे बोलना है कि भाई मेरे साथ रहा, अकेले मत जा। अगर आप उसके साथ अच्छी तरह से बिहेव करोगे ना तो उसको भी अच्छा लगेगा। एंड साथ ही मैच खत्म होने के बाद हो सकता है वो बंदा आपको रिक्वेस्ट भेज दे एंड इसके बाद हो सकता है आप काफ़ी अच्छे दोस्त भी बन जाए। एंड यहीं पे मैं आपको एक और चीज़ बताता हूँ कि अगर आप किसी राउंड में मर जाते हो ना तो वहाँ पर ना आपको अपने रैंडम टीममेट को मोटिवेट करना है। अगर आप उसे मोटिवेट करोगे ना तो हो सकता है वो बंदा वो राउंड को निकाल ले। तो ये छोटी छोटी चीज़ें ना बहुत ज़्यादा मैटर करती है। अब हमारा जो एट्थ टिप है, ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। देखो, जब भी आप रैंडम लोगों के साथ खेलते हो ना तो आपको मन में ये बिठा के खेल लेना है कि मैं ये मैच वन we four जैसा खेल रहा हूँ। आपको कभी भी रैंडम players पे पूरी तरह से डिपेंड नहीं होना है। देखो, हर एक मैच में रैंडम्स में अच्छे प्लेयर नहीं आते हैं। किसी मैच में आपको बहुत ज़्यादा अच्छे प्लेयर मिल जाते हैं वहीं किसी मैच में अच्छे players नहीं मिलते हैं। तो ऐसे में आपको पूरी मैच में हर एक राउंड को बहुत सावधानी से खेलना है। आपको कभी भी एनिमीज पे ब्लाइंड रश नहीं करना है, आपको ज़्यादा से ज़्यादा होल्ड करके खेलना है। ये चीज़ रैंडम players के साथ खेलते टाइम ना मेरे साथ कई बार हुआ है। मैं अकेले सामने वाले दो एनिमीज को फिनिश कर देता हूँ एंड अगर मैं वहाँ पे मर जाता हूँ ना तो मेरे जो तीन रैंडम टीममेट्स हैं ना, वो तीनों मिलकर सामने वाले दो एनिमीज को भी फिनिश नहीं कर पाते हैं। तो इस चीज़ को ना आपको बहुत ज़्यादा ध्यान में रखना है। आपको पूरे मैच में राइट डिसीज़न लेने के साथ साथ आपको हर एक राउंड में अपना बेस्ट देना है, तभी आप उस मैच को जीत पाओगे। अब नाइन्थ टीम में देखो आपको ना हर एक राउंड में एयर ड्रॉप्स को लूटने का ट्राई करना है। अगर आप एयर ड्रॉप को लूटते हो ना तो उसमें से आपको काफ़ी ज़्यादा बढ़िया बढ़िया गन मिल जाती है, जैसे कि एम एट सेवन एक्स हो गया, जो कि आपको लास्ट राउंड में मिलता है सेवंथ राउंड में। एंड साथ ही आपको बाकी राउंड्स में ट्रोगोन गन एडोलियम वाई या फिर सुपर मेडिकेट्स भी मिलते हैं। Trogon and M eight seven X ना बहुत ही ज़्यादा बढ़िया गन है। जिस भी टीम के पास ये दोनों गन आ जाती है ना, वो टीम काफ़ी आसानी से उस मैच को जीत जाती है। तो इसीलिए ना आपको एयरड्रॉप्स को खासकर लास्ट वाले राउंड्स में ना ज़रूर से लूटने का ट्राई करना है।
अब टेंथ टिप में देखो, अगर आप रैंडमली सीएस में स्टार्ट कर रहे हो ना तो आपको कम से कम ना आपके एक फ्रेंड को जरूर से बुला के खेलना है। आप सभी की लिस्ट में कम से कम एक बंदा तो ऐसा होगा ही जो आपके साथ खेल सकता है, तो आपको कम से कम अपने एक फ्रेंड के साथ खेलना है। अगर आप अपने फ्रेंड के साथ खेलोगे ना तो आपको बहुत ज्यादा हेल्प मिलेगी, आपका कोऑर्डिनेशन काफी अच्छा होगा, आप एक दूसरे के कॉल्स को काफी अच्छी तरह से समझ पाओगे। एंड वहां पर अगर आपके रैंडम टीममेट्स आपका साथ नहीं भी देते ना तो आप दोनों मिलकर काफी आसानी से उस राउंड को जीत सकते हो। तो इसीलिए आपको जरूर से कम से कम तो अपने एक फ्रेंड को साथ लेके खेलना है जब भी आप रैंडम लोगों के साथ खेलने जाते हो। तो यार ये थे सीएस रैंक के random players के साथ खेलने के लिए 10 tips and tricks, जिसे अगर आप यूज करते हो ना तो आपको बहुत ज्यादा हेल्प मिलेगा, आप काफी आसानी से कम से कम तो 100 स्टार कर ही लोगे। अब अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो इसे एक लाइक जरूर कर देना, एंड अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर देना। बहुत मेहनत लगी इस वीडियो को बनाने में। तो तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं एक और वीडियो में।